दोस्तों बिंग एक्स एक्सचेंज हैक हो चुका है आज सुबह सुबह एंड बिटकॉइन के अंदर एक गोल्डन क्रॉस हमें देखने को मिल चुका है। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो, लास्ट तक जरूर देखना। मैं टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करें बिंगएक्स के हैक वाली न्यूज़ के साथ। तो आज सुबह सुबह बिंगएक्स के अंदर हमें एक हैक देखने को मिलता है, जहां पे इन्होंने कंफर्मेशन भी इस चीज़ की दे दी है कि हाँ हैक हुआ था एंड माइनर सा लॉस भी इनका होता हुआ यहाँ पे दिखा है, जहाँ पे कुछ करोड़ के जो फंड थे वो यहाँ से लेके चला गया है हैकर। नाउ ये न्यूज़ ऑलरेडी तेजी के साथ मार्केट के अंदर फैल चुकी है एंड इसके ऊपर एक पूरी डिटेल मैंने आपके साथ अपने टेलीग्राम के ऊपर शेयर करी है, जो बेसिकली बिंगएक्स की साइट से मुझे मिली थी। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि यहाँ पे इनके जो सिस्टम था उसके अंदर एक हैक का यहाँ पे इन्होंने लगा कि हैक होने वाला है, जिस वजह से इन्होंने कुछ मेजर्स यहाँ पे लिए, जिस वजह से इनका ज़्यादा लॉस यहाँ पे नहीं हुआ एंड 24 आवर्स के अंदर इनको जो विड्रॉल थे वो यहाँ पे बंद करने पड़ गए 24 आवर्स के लिए, ताकि यहाँ पे जो फंड ट्रांसफर है और ज़्यादा ना हो एंड यूजर्स का यहाँ पे कोई लॉस ना हो। अब यहाँ पे जो लॉस हुआ है वो इनका हुआ है, यूजर्स का कोई लॉस नहीं हुआ, जो कि एक अच्छी चीज़ है। ना ही किसी यूजर का अभी के लिए कोई यहाँ पे फंड फंसा है, जो एक और अच्छी चीज़ है। नाउ इनकी साइड से हैक को लेके यहाँ पे इन्होंने क्लियरिटी दी है, जहाँ पे इन्होंने साफ साफ बताया है सिंगापुर टाइम के हिसाब से 20 सितंबर को लगभग सुबह के साढ़े चार बजे के आसपास या चार बजे के आसपास यहाँ पे टीम ने एक हैकर डिटेक्ट करा था, जिसके ऊपर इन्होंने कुछ सेफ्टी मेजर्स ली है एंड उसको वहीं रोक दिया, अंडर कंट्रोल कर लिया सिचुएशन को। ना ये सारी चीजें होने के बाद इन्होंने 24 आवर्स के लिए यहाँ पे जो विड्रॉल थे वो यहाँ पे रोक दिए, ताकि यहाँ पे कुछ किसी का फंड अगर हैक हुआ तो कोई हैकर उसको विड्रॉल ना कर पाए, जो कि आपके लिए सेफ्टी के लिए ही था एक तरीके से। और बिंगएक्स की टीम के हिसाब से अभी यहाँ पे और कोई दिक्कत नहीं है एंड जो सिचुएशन है उसको कंट्रोल में कर लिया गया है। मैं अपना पर्सनली बताऊं तो मेरा खुद का फंड बिंगएक्स के ऊपर पड़ा है, आप देख सकते हो ऑलमोस्ट पंद्रह सौ डॉलर के आसपास है, यानी कि लगभग एक लाख के ऊपर मेरे यहाँ पे बिंगएक्स के ऊपर पड़े हैं। तो मैं भी यहाँ पे थोड़ा सा डरा हुआ था, बट अभी फिलहाल यहाँ पे सारी चीज़ें नॉर्मल चल रही हैं, तो उससे मैं ठीक हूँ कि हाँ नॉर्मल कंडीशन हो चुकी है। बाकी फिर भी अगर आपको लगता है कि आपके फंड यहाँ पे रिस्क में है या ज़्यादा फंड आपके हैं, तो आप अपने ज़्यादा फंड्स को ट्रांसफर यहाँ से कर सकते हो एंड then बाद में जब सिचुएशन नॉर्मल हो जाएगी तो दोबारा फंड्स को यहाँ पे ला सकते हो। अभी फिलहाल 24 आवर्स के अंदर यहाँ पे आप ट्रांसफर नहीं कर पाओगे, विड्रॉल रोक दिए गए हैं, बट जैसे विड्रॉल ओपन होते हैं तो अगर आपको लगता है कि यहाँ पे हाँ आपका फंड सेफ नहीं है, तो फिर आप कुछ टाइम के लिए कहीं भी अपने फंड को ट्रांसफर कर सकते हो। टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा एक्सचेंज पे रिस्क लेना चाहते हो, because ऐसा नहीं है सिर्फ बिंगएक्स यहाँ पे हैक हुआ है, इससे पहले वज़ीरएक्स हुआ था वो तो पूरा चला गया, बट उससे पहले बाइनेंस भी हैक हो चुका है एंड बाइनेंस से पहले और भी बड़े बड़े एक्सचेंजेस लाइक अगर हम बिटगेट की बात करते हैं, बाईबिट की बात करते हैं या एम ई एक्स की बात करते हैं, कुकॉइन की बात करते हैं, सारे एक्सचेंजेस में ऑलमोस्ट हमें हैक देखने को मिला है कभी ना कभी। कुछ ही ऐसे एक्सचेंजेस अभी रहे हैं जिनके अंदर हैक की सिचुएशन नहीं आई है, अदरवाइज ज़्यादातर एक्सचेंजेस हैक हो चुके हैं एंड ज़्यादातर चांसेस में ये होता है कि हैकर को एक अमाउंट ये लोग दे देते हैं, पे कर देते हैं, इसके बाद वो यूजर्स के फंड को छोड़ देते हैं। बाकी आपका क्या व्यू पॉइंट है इस पूरी सिचुएशन के ऊपर आप कमेंट्स करके बता सकते हो। नाउ अगर मैं यहाँ पे टॉप एक्सचेंजेस के अंदर जाता हूँ, यहाँ पे फिफ्टीन रैंक पे मुझे देखने को मिलता है बिंगएक्स एंड इसके ऊपर मैं अगर क्लिक करता हूँ, इनके फंड्स देखता हूँ, तो यहाँ पे आपको एसेट वैल्यू देखने को मिलेगी। ज़्यादातर इनकी एलोकेशन यूएसडीटी एंड बीटीसी में है, जो कि एक और अच्छी चीज़ यहाँ देखने को मिलती है। तो उन्होंने फंड्स शो को रखे हैं, ये एक काफ़ी पॉजिटिव चीज़ है किसी भी एक्सचेंज की, कि वो अपना यहाँ पे रिजर्व शो कर रहा है। बाकी यार देखो आपका फंड है कहाँ पे सेफ रहेगा कहाँ पे नहीं रहेगा आप ज़्यादा अच्छे से जानते होगे, because crypto industry है, यहाँ पे कुछ भी ऑल ओवर सेफ नहीं है। आप बाइनेंस के ऊपर भी अगर अपने फंड लेके चले जाते हो तो वहाँ पे भी एक परसेंट का आपका रिस्क लेता है कि आपका कहीं यहाँ पे सेल करने में पी टू बी में अकाउंट फ्रीज ना हो जाए या फिर बाइनेंस ही हैक ना हो जाए, जो कि हो चुका है प्रीवियस टाइम में। बाकी फिलहाल तो अभी सिर्फ हम वेट कर सकते हैं because withdrawal यहाँ पे क्लोज कर दिए गए हैं। उम्मीद करेंगे कि यहाँ पे सिचुएशन अंडर कंट्रोल आ जाए, जो कि ये बोल भी रहे हैं। तो ये था ऑल ओवर यहाँ पे BingX को लेकर अपडेट। नेक्स्ट बात करें हमारे मेन अपडेट के बारे में, बिटकॉइन के अपडेट के बारे में। तो बिटकॉइन के फोर आवर चार्ट में हमें एक गोल्डन क्रॉस देखने को मिल चुका है। इंपॉर्टेंट ये है कि डेली चार्ट के अंदर अभी नहीं हुआ है, जो कि हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता, because daily chart का golden cross and daily chart का डेथ क्रॉस जो होता है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। अगर हम फोर आवर चार्ट की बात करते हैं तो प्रीवियसली भी यहाँ पे आप देखोगे तो एक गोल्डन क्रॉस हुआ था, गोल्डन क्रॉस के बाद हमें एक क्रैश देखने को मिल गया था। हालांकि उसके बाद डेथ क्रॉस भी हुआ था, but all over golden cross के बाद ही क्रैश देखने को मिल गया था। तो अभी गोल्डन क्रॉस तो यहाँ पे हो चुका है, बट जब तक डेली चार्ट के अंदर नहीं होता तब तक इसको आप पूरा परफेक्ट वाला गोल्डन क्रॉस मत मानना। हाँ, यहाँ पे एक क्योंकि ब्रेकआउट आया है इस वजह से मुझे लगता है कि एक अच्छी रैली देखने को मिली है। एंड इस ब्रेकआउट के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका था। अभी बिटकॉइन जहां पे ट्रेड कर रहा है सिक्सटी फोर थ्री हंड्रेड डॉलर का जो टारगेट अभी हम लेके चल रहे हैं, जिसके पास बिटकॉइन आ चुका है, वो मैं आपको लगभग एक हफ्ते पहले ही बता चुका था कि ये लेवल हमारा टारगेट रह सकता है, because यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिला था जहां पे मैंने एंट्री ली थी। तो उम्मीद करता हूँ उस एंट्री से अच्छा प्रॉफिट आपने बनाया होगा। कल भी मैंने आपको एक लॉन्ग ट्रेड बताया था कि भाई अब भी लॉन्ग ट्रेड ले सकते हो स्टॉप लॉस के साथ। अगर कल भी आपने लॉन्ग लिया होगा तो भी आप इस समय प्रॉफिट में होगे। मेरे हिसाब से sixty four thousand three hundred dollar के आसपास प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, because ये लेवल एक मेजर रेजिस्टेंस लेवल है, तो यहाँ से एक इनिशियल रिजेक्शन दिखने के बहुत हाई चांसेस रहेंगे। बाकी अगली लॉन्ग ट्रेड या बाय ट्रेड आपको तब लेनी चाहिए जब हमें sixty four three hundred fifty dollar के ऊपर फोर आवर या डेली कैंडल क्लोजिंग देखने को मिल जाए। जब तक इस लेवल के ऊपर डेली कैंडल क्लोजिंग या फोर आवर कैंडल क्लोजिंग नहीं होती तब तक चांसेस हाई रहेंगे कि एक इनिशियल रिजेक्शन तो हमें देखने को मिलेगा, उसके बाद फिर प्राइस रिटेस्ट करना आएगा, फिर अगला पंप हमें देखने को मिलेगा अगर प्राइस को पंप भी करना है तब भी। बाकी डेली चार्ट के अंदर भी अगर आप इस लेवल को देखते हो तो ये लेवल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। लास्ट टाइम भी काफी बड़ा रिजेक्शन सेम लेवल से हमें देखने को मिला था, इस बार भी वही चीज यहाँ पे फॉर्म होती हुई हमें दिख रही है। इस लेवल से रिजेक्शन आने के चांसेस बहुत हाई रहेंगे because 200 moving average भी सेम एरिया में हमें देखने को मिलता है। एक इनिशियल रिजेक्शन तो इस लेवल से मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, जिसके बाद थोड़ा सा करेक्शन शायद हमें देखने को मिल जाए। तो चाहो तो इस लेवल पे अपनी प्रॉफिट बुकिंग देख सकते हो। एंड नेक्स्ट ट्रेड तभी बनेगी जब इस लेवल के ऊपर डेली कैंडल क्लोजिंग या फिर फोर आवर कैंडल क्लोजिंग हो जाए। बाकी देखो गोल्डन क्रॉस जरूर हुआ है फोर आवर के अंदर, बट उसको मैं इतनी वैल्यू नहीं देता हूँ जैसे कि मैंने आपको बताया, because previous time में भी जब यहाँ पे गोल्डन क्रॉस हुआ था उसके बाद भी कुछ खास मूवमेंट देखने को नहीं मिला। तो गोल्डन क्रॉस की ऑल ओवर इतनी वैल्यू नहीं है अगर हम देखते हैं बिटकॉइन के फोर आवर चार्ट के अंदर, बट वहीं डेली चार्ट के अंदर काफी ज्यादा वैल्यू हमें देखने को मिलती है गोल्डन क्रॉस की। बाकी मार्केट की कंडीशन इस टाइम पे ऑल ओवर बुलिश है अगर हम देखते हैं तो, because US की मार्केट आप देखोगे तो उसने एक मेजर रेजिस्टेंस एरिया ब्रेकआउट कर दिया। यूएस मार्केट का इंडेक्स अपने नए ऑल टाइम हाई की तरफ बढ़ चुका है।
अगर आप यहाँ पे बिटकॉइन का फ्यूचर चार्ट भी देखते हो सीएमई फ्यूचर्स का, तो ये भी हमें बुलिश देखने को मिल रहा है। एंड अगर आप फियर और ग्रीड भी देखते हो तो ये भी फिफ्टी और के ऊपर है, न्यूट्रल है, जो कि एक और इंडिकेशन दे रहा है कि यहाँ से हो सकता है पहला डायरेक्शन हमें देखने को मिल जाए, हो सकता है यहाँ से थोड़ा फॉल आ जाए, but all over market bullish है तो इसके ब्रेकआउट के चांसेस बहुत हाई यहाँ पे बने रहेंगे। बट अगर आपको सेफ एंट्री लेनी है तो एंट्री तभी बनेगी जब या तो ये लेवल ब्रेकआउट करे या फिर हमें एक रिटर्न देखने को मिले नीचे की साइड में। बाकी ट्रेड्स तो लगातार मैं लगभग सात दिन से एक ही देता हुआ आ रहा हूँ कि लॉन्ग कर लो, लॉन्ग कर लो। अगर आपने तब भी नहीं सुनी तो अब बिल्कुल भी मत सुनना, क्योंकि अब एक डायरेक्शन देखने को मिल सकता है। अब ट्रेड तभी लेना या तो जब ये लेवल ब्रेकआउट हो या फिर जब हमें रिटर्न देखने को मिले। बाकी अगर आपने मेरे साथ ट्रेड ले ली थी लॉन्ग की या फिर किसी और कॉइन के अंदर भी ले ली थी तो अपने स्टॉप लॉस को शिफ्ट कर सकते हो ताकि आप एक अच्छे प्रॉफिट में यहाँ पे क्लोज कर लो अपनी ट्रेड को। ना बात करें कुछ अच्छे ऑल्ट कॉइन्स के बारे में और कुछ मीम कॉइन्स के बारे में जो अच्छे पंप कर सकते हैं। तो पोंग कॉइन के बारे में मैंने आपको बताया था, जो कि आप देख सकते हो काफी अच्छे से यहाँ पे पंप करा है, ऑलमोस्ट पंद्रह बीस परसेंट का पंप इसके अंदर देखने को मिला है। अगर आप चाहो तो इस समय प्रॉफिट बुक कर सकते हो। बाकी इसका टारगेट 0.41 डॉलर का लेके हम चल सकते हैं स्पॉट के अंदर। नेक्स्ट है यहाँ पे कैट डॉग, जो कि अभी एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। अगर ये रेंज को ऊपर की साइड ब्रेकआउट करेगा तो एंट्री बनेगी। लास्ट टाइम भी मैंने आपको बताया था यही सेम चीज, अभी भी सेम चीज बता रहा हूँ। उसके बाद अगला है पॉप कैट, जो बहुत जबरदस्त तरीके से पंप करा है। देख सकते हो आप यहाँ पे हमारी जो बाइंग थी इस एरिया के आसपास थी, जैसे कि आप देख सकते हो, जहां से अगर मैं आपको कैलकुलेट करके दिखाता हूँ तो ऑलमोस्ट जो हमें पंप देखने को मिला है वो यहाँ पे 70% के आसपास हमें देखने को मिल चुका है। अगर आप मेरी इनिशियल बाइंग से यहाँ पे देखते हो तो, जो कि बहुत अच्छा होता है। उसके बाद पेपे कॉइन का नेक्स्ट क्वेश्चन था, जो कि करंटली आप देख सकते हो ब्रेकआउट लेवल के ऊपर है। डेली कैंडल क्लोजिंग इसके ऊपर दे देता है तो पेपे के अंदर भी एक अच्छी एंट्री बन सकती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन इथेरियम को लेकर था, जो करंटली आप देख सकते हो डब्ल्यू पैटर्न बना के ब्रेकआउट कर चुका है। इथेरियम यहाँ पे 2650 डॉलर के आसपास का टारगेट आराम से आपको दे सकते हैं आने वाले 2-3 दिन के अंदर या कुछ घंटों के अंदर। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ सोलाना है, जिसका रेजिस्टेंस एरिया जो है 160 डॉलर के आसपास का देखने को मिल सकता है। यहाँ से हमें इनिशियल रिएक्शन देखने को मिल सकता है। अभी एंट्री बन रही है बट थोड़ा रिस्की रहेगा। यहाँ पे मैंने आपको जब एंट्री बताई थी तब लेने की थी, अभी रिस्की हो चुकी है एंट्री। उम्मीद करता हूँ आपने मेरे साथ पहले एंट्री ले ली होगी। अगर नहीं ली तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि इस टाइप की अपडेट्स आपको टाइमली मिलती रहे एंड आप टाइमली एंटर कर पाओ। एंड जब प्रॉफिट बुक करने के टाइम हो तो प्रॉफिट बुकिंग कर लो। एंड टेलीग्राम को ज्वाइन करना मत भूलना, जहाँ पे लेटेस्ट अपडेट आपको मिल जाएंगी। एंड वहीं पे ये आर्टिकल भी आपको मिल जाएगा जो BingX की साइड से यहाँ पे शेयर करा गया है, जहाँ पे डिटेल मेंशन है क्या क्या चीजें यहाँ पे हुई हैं हैक के अंदर।